Hello all friends and brother and sister and life enjoy and joint family very very beautiful and very very important joint family and life. ये दी मेरे प्यारे बाइव बाइवार बैनों को सब को मेरा नमस्काba worker जे माता जी की है आप सभी अपने परिवार के साथ में जिना सीखी सिंगल परिवार के अंदर बहुत प्रॉब्लम आता है और आज इस्पेशल वीडियो बनाने जा रहा हूं प्लीज करपया करके यह वीडियो अंत तक पूरा देखे यदि मेरा वीडियो आपना अंत तक नहीं देखा तो आपने जिंदगी में कुछ भी नहीं देखा है और करपया करके रुपाराम बोला यूट्यूब चैनल सस्क्राइब जल्दी से जल्दी कीजिए क्योंकि जो भी हम निव आइडिया के बारे में वीडियो बनाते हैं कभी भी आप तक पहुंचाना हमारे को बहुत काम जल्दी से जल्दी करना है क्योंकि हम हमेशा जोस के आज सराब यानि दारू दारू एक ऐसी चीज है जो माता पिता भाई बेन परिवाद सब को बुर्वाद करके रख देते हैं आज उसके बारे में वीडियो बनाने जा रहा हूं एक परिवाद था दो भाई थे और एक उसकी बेन थी बेन की साधी की ससूराल चली गई सेकिन भाई की साधी की और उसने मौज मस्ती की और उसके छोटे भाई की उमड़ तो हो रही है उसकी साधी भी करने के लिए कौन भी इनकार नहीं है और परिवार वाले बड़े भाई को ऐसे समझाते हैं जैसे राजा महराजा को समझाना पड़ता है जैसा आप करेंगे वैसा ही आप लोगों को भोगना ही पड़ेगा ये आप लोगों को चेतावनी देता हूं और ये बात मेरे क्लोस प्रेंड है उसकी कहानी है हकीकत में मेरे आँकां से देखी हुई है और छोटे भाई के उपर बड़े भाई और उसके माता पिता ने लाड़ प्यार खुब किया उसको पड़ाया लिखाया बहुत मैनल से बड़ा किया और उपर से उसके दोस्तों के साथ में दारू पीना गुटका खना सिगरेट पीना उसके परिवार को पुरा ब्रबाद करके रख दिया उस तक तो छोड़ो उसके मा का सोने का गैना चांदी पैसा जमीन सब कुछ बेच करके परिवार को मिट्टी में मिला दिया ये सराव एक भूत पीने में तो बहुत अच्छी लगती है बट ये जब ये सराव जिल जाती है तो परिवार को मिट्टी के अंदर मिला देती है उसको बाद में कुछ भी दिमाग में नहीं रहता है शिर्व उसको सराव पीना एक गिलास पीना दो गिलास पीना लाइफ एंजॉई करना पीछे पीछे लड़कों के पीछे गुमना और ये पूरी जिंदगी को बरवार करना ये है सच्छी कहानी क्योंकि मेरे आखां से देखी हुई कहानी है ये हकीकत है 100% इसलिए करपया करके मैं हाथ जोड़के बोलना चाहता हूँ सभी हिंदू मुस्लिम इस हिसाए आपस में भाई भाई प्रेम से जीना है कभी भी नपरत किसी के साथ में नहीं फैलाना है जीना है तो प्रेम से जीना सीखिए नपरत से फैल कभी भी जीना मत सीखिए क्योंकि मेरे प्यारे भाई और वे न येदि आप एक जने का कारिये सपल कराएंगे तो आपके कारिये कराने के लिए सोसो जने की लेइन रहेगी यदि आप किसी का भी एक जने का गड़ जला गएंगे तो आपके पिछे हजार जने आपके गड़ को रहा करने के लिए रड़ी रहेंगे इसलिए मैं आप लोगों को सची सोच रखने लिए बोलना चाहता हूँ क्योंकि सोच बुदलो तो आपके परिवार में आप सपल हो सकते हैं यदि आपने गंदी सोच रखेंगे तो आप से मैं चैलेंज करता हूँ आपके परिवार कभी सेक्सेस्पूल नहीं हो सकता है क्योंकि हम लोगों को अनुबव हैं क्योंकि हम पैसे के ऊपर लालच कभी भी नहीं रखते हैं जो पैसे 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 के इच्छा के बारे में सोच समझ कर वो क्रोड़ बती तो हो जाता है और बाद में वो खाना खाने के भी लिए सोचता है ये मेरा पैसा कम पर जाएगा वो वैसा हो जाएगा ऐसी सोच बदलिए क्योंकि हम एक जाड समासे हैं हम एक किसान वक्ती हैं इसलिए हम हमेशा बरपूर पेट बरके खाना खाते हैं जो भी बात करते हैं दिल खुल करके रहते हैं बात करते हैं क्योंकि हम हमेसा जोज के अंदर हिमत के साथ रियल वीडियो बनाते हैं फैक वीडियो हम कभी भी नहीं बनाते हैं क्योंकि आजकल सराब के पिछे अजारों लाकाँ गर बरवाद हो रहे हैं और इसलिए मैं बोलना चाता हूँ जब भी आप घर से बाहर जाते हैं मुह पर मास्क रखना बहुत जरूरी है और पैसे को बचा के रखना बहुत जरूरी है और पैसे को चार जगा में डिवाइट करके रखना वो भी बहुत जरूरी है जैसी आपकी सोच रखेंगे वैसा ही आप आगे बढ़े सकत कि आपने सोचा नहीं समझा नहीं आगे नहीं बढ़ा तो आप जिन्दगी में कभी भी सपल नहीं बन सकते हैं क्योंकि आजकल लड़का लड़क्यों की आदत बहुत खराब हो गई हैं लड़के पंदरे साल से पैतिस साल तक उमर के अंदर और लड़क्यों की उमर तेरे साल से पच्चा साल तक साधी सुधा औरते भी टूटर के जरिये यूट्यूब के जरिये और आजकल तो क्या क्या नया आगया हम तो हैं ऐन्पट लोग को तो इतना समझ नहीं है इंटरनेट के माधिम में क्योंकि हम तो बुक् Carnot को पड़ते हैं और हम हमेशा पग्वान के उपर वरोसा रखते हैं इसलिए हम हमेशा सपल होने के लिए रड़ी रहते हैं और हम हमेशा एडवांस वीडियो बना देते हैं क्योंकि जैसी सोच हम रखेंगे वैसा ही हमारा कारिय होनावला है इसलिए हम इसलिए मैं बोला ये बात क्योंकि आज कल ये वर्ड़ सेव यूट्यूब प्रोफाइल फेस्बूक और आज कल तो टुईटर सभी के मादियम से लड़का लड़कों कोई फोटो डाल देते हैं और बहुत गंदे गंदे फोटो डाल देते हैं उसके बाद में बड़ी उमर से छोटे उमर छोटी उमर से बड़े उमर में भी बाते गंदी गंदी करते हैं और परिवार के उपर बहुत दबाव डाल के परिवार का नाम और निसान मिटा देते हैं और उसके बाद में परिवार के अंदर हाहा कार हो जाता हैं और परिवार बहुत बरबा होने के लिए रेडी हैं इसलिए मैं बात बोलना चाहता हूं यदि जाने पैचाने किसी से भी बात करना सोच समझ करना क्योंकि पैसे के पिछे हजारों लोग रहेंगे और पैसा मांगने जाएंगे तो एक फुटा कोड़ी भी आपको मिलने वाला नहीं है एक पैसा भी देने के लिए रेकॉंट भी रेडी नहीं है और तीसरी बात बोलता हूं वो है लाइफ इस्टैल लाइफ इस्टैल के बारे मैं आल्डेडी मैंने बहुत वीडियो बना चुका हूं और भी बना देता हूं दो भाई होता है दो भाई होता है उसके माधिय में नेक्स्ट वीडियो बनाना जा रहा हूं क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा हो गया है इसलिए करपाया करके यूट्यूब चैनल प्रुपाराम पाउलाल जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए सेर कीजिए और लाइक करना जल्दी से जल्दी क्योंकि हम हमेशां अच्छे से अच्छे वीडियो बनाते जै हिंद जै भर्त वंदे मात्रव